नमस्कार दोस्तों, Easy Law Ocean में आपका फिर से स्वागत है। मैं Advocate Deepak आज आपको बताऊंगा आप घर बैठे अपने केस की तारीख कैसे पता कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो अपना मुकदमा खुद से लड़ना चाहते हैं, जो किसी वकील को अफोर्ड नहीं कर सकते या वो बिलीव नहीं करते किसी लोकल वकील को उस एरिया के कि ये केस हमारा लड़े। तो दोस्तों, जब भी आपको आपके केस की स्टेटस, आपके केस की तारीख और उसके जिमनी ऑर्डर जो है वो पता करने होते हैं तो आप कोर्ट में विजिट करते हैं और आप जो है कंसर्न कोर्ट में जाके उसके रीडर से कोर्ट की केस की तारीख पता करते हैं। या फिर अगर आपने कोई वकील इंगेज किया हुआ है तो आप अपने वकील या उनके क्लर्क से डेट पता करते हैं। लेकिन दोस्तों, आप जो है online Ecourts services की ऐप से अपनी तारीख पता कर सकते हैं, वो किस प्रोसीडिंग के लिए नेक्स्ट डेट के लिए लगाया गया है ये भी पता कर सकते हैं। साथ ही आप जो daily order होते हैं, जिमनी ऑर्डर्स होते हैं, उनको भी पता कर सकते हैं कि उनमें क्या लिखा गया है और आपकी तरफ से कौन से वकील जो है कोर्ट में पेश हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो दोस्तों, अब ना कि सिर्फ आप daily ऑर्डर्स बल्कि जो केसेस डिसाइड हो गए हैं उनकी जजमेंट्स भी कोर्ट केस की पता कर सकते हैं। साथ ही आपको कोर्ट में जाके कोर्ट के बाहर कोज लिस्ट देखने तक की ज़रूरत नहीं है कि वहाँ पे आज की डेट में कौन-कौन से केस कोज लिस्ट में लगे हुए हैं, किस जज की केस में कोर्ट में कौन से केस लगे हुए हैं। आपको सात दिन पहले और सात दिन आगे के केसेस की को जो कोज लिस्ट होती है कोर्ट्स की, वो आपको ऑनलाइन पता चल सकती है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले Ecourts services की ऑनलाइन जो ऐप है वो प्ले स्टोर से डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने मोबाइल में। जी हाँ दोस्तों, ये आप डाउनलोड करने के बाद जो है ओपन करेंगे। दोस्तों, आप जब Ecourts services ऐप खोलेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन बने रहते हैं। उसमें जो है सबसे पहला ऑप्शन होता है सी एन आर नंबर का। आप जो C N R number upload करते हैं, जब भी किसी केस का, हर केस का एक सी एन आर नंबर होता है, आप जब इसमें के अपना सी एन आर नंबर डालेंगे, उसके बाद आप सर्च के ऑप्शन पे बटन दबाएंगे तो आपका केस डायरेक्ट खुल जाएगा। दूसरा जो ऑप्शन होता है वो आप क्यू आर कोड स्कैन कर सकते हैं किसी भी केस का। जी हाँ दोस्तों, आजकल जो समन भी आते हैं जो ऑनलाइन जनरेटेड होते हैं, उनके ऊपर स्कैन करने को क्यू आर बना होता है और क्यू आर कोड जो है आप स्कैन करने के बाद डायरेक्ट आपके केस पे चले जाते हैं। उसके बाद जो है दोस्तों, यहाँ case status का ऑप्शन आता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि भाई आपको पहले स्टेट सेलेक्ट करना होता है अपना, आप अपना कोई भी जो आपका कंसर्न स्टेट है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होता है, आपका आप जो भी डिस्ट्रिक्ट है आप उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अगर आपके पास case number है तो आप case number से जो है सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा कि आपका कोर्ट का कॉम्प्लेक्स कौन सा है। आपको जो है एक डिस्ट्रिक्ट में कई कोर्ट कॉम्प्लेक्स होते हैं, सब डिवीज़न भी होते हैं, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर भी होता है, तो आपको वो कोर्ट कॉम्प्लेक्स जो है सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है आपको आपके केस का टाइप पता होना चाहिए। आपका केस जो है वो एक सिविल सूट है या बेल एप्लीकेशन है या कोई चालान एक्ट है या कोई क्रिमिनल चलान है, अगर कोई कम क्रिमिनल कंप्लेंट है तो इस प्रकार से आपका जिस प्रकार का भी केस है आपको वो सिलेक्ट करना है। आप जो वो सिलेक्ट करने के बाद आपका जो case number और साल जो आपको कोर्ट से असाइन होता है वो डाल के आप अपने केस की डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पता कर सकते हैं। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे अगर case number नहीं पता है तो आप सिर्फ पार्टी के नाम से भी केस जो है ढूंढ सकते हैं। आपको यहाँ पे पार्टी का नाम लिखना होता है, उसके बाद आपको साल भरना होता है, उसके बाद जो है आप पेंडिंग या जो केस डिसाइड हो, डिसाइड हो चुके हैं वो, या फिर दोनों तरह के केस आप ढूंढ सकते हैं। उसके बाद जो है अगर आपको FIR number से केस ढूंढना है तो प्रोसीजर वही रहता है, आपको पुलिस स्टेशन सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको FIR number पता होता है आपके केस की, और उसके बाद आपको साल डालना है। तो इस प्रकार से आप जो है अलग-अलग मोड में फाइलिंग नंबर से, एडवोकेट के नाम से, ठीक है जी। उसके बाद जो है आप किस एक्ट में आपका केस है कि भाई आपका केस जो है वो किस कानून के अंतर्गत दर्ज हो रखा है, वो आप इसमें डाल के अपना केस ढूंढ सकते हैं। साथ ही मैं आपको एक प्रैक्टिकली एक केस ढूंढ के दिखा देता हूँ। हम जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे कोई भी नाम ढूंढ लेते हैं और यहाँ पे हम साल जो है भर लेते हैं कि भाई ये 2019 का मान लो हमारा केस है कोई। उसके बाद पेंडिंग डिस्पोज बोथ, हम बोथ पे सिलेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे जो है जो केस राम के नाम से था और जो डिसाइड हो चुके हैं या जो पेंडिंग है वो दोनों ही केसेस यहाँ पे आ जाएंगे। और उसके बाद जैसे मान लो अगर आपका केस सिविल का है तो यहाँ पे सिविल जज के नाम से ऐसे ये आपकी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद अगर आपका केस जो है क्रिमिनल का है, फौजदारी मुकदमा आपका, तो सी जी एम अम्बाला करके आप जो है ना उसको क्लिक करेंगे और इनमें जो है आप अपना ढूंढ लेंगे, क्योंकि ये जुनाइल के केसेस हैं तो इनमें जो है नाम डिस्क्लोज नहीं होता है। तो इस प्रकार से आप अगर आपका केस सेशन कोर्ट में चल रहा है तो आपके जो है जैसे ये सिविल अपील है, सी ए लिखा हुआ है, उसके बाद केस का नंबर है, साल है, ये टाइटल है। उसके बाद जो सिविल अपील के बाद ये एग्जीक्यूशंस आ गई हैं, ये इनमें जहाँ भी आपका नाम मैच होता है आप इस प्रकार से ढूंढ सकते हैं। उसके बाद जो है सेशन केसेस आ जाएंगे, सेशन ट्रायल आ जाएंगी। तो इस प्रकार से आप अपना केस ढूंढ सकते हैं। साथ ही अगर आपको कोज लिस्ट देखनी है कि भाई आपको जो है ना ये पता करना है कि आज के दिन, आज की तारीख में, आज जो है इक्कीस पाँच तारीख है और आज की तारीख में अम्बाला कोर्ट में और फैमिली कोर्ट में, फैमिली कोर्ट में जो है कौन-कौन से सिविल के केसेस हैं।
तो यहाँ पे जो है आपके केसेस की लिस्ट आ जाएगी। ये केस जो है आज के दिन लिस्टेड है वहाँ जज साहब के कोर्ट में। तो इस प्रकार अब क्योंकि ये मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट है और गाइडलाइन है भाई कि आप जो है मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट में नाम डिस्क्लोज नहीं करेंगे तो आप वकील के नाम से अपना केस जो है ढूंढ सकते हैं। इस प्रकार आप अगर आपका कोई केस है और ये जो आपकी एग्जीक्यूशन है मान लो, और आप इसको अपने केस को अपनी लिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर यहाँ पे जो है ऐड केस का ऑप्शन आता है और यहाँ पे जो है आप अगर केस को ऐड कर देते हैं तो आपका केस आपकी लिस्ट में ऐड हो जाता है। यहाँ पे अगर आपने केस ऐड कर दिया तो बार बार आपको सर्च करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आपको आपके सारे केसेस की लिस्ट यहाँ रहेगी, मिलेगी। आप जो है अपने केसेस को देख सकते हैं कि भाई आपके जो है किस तारीख में कितने केसेस लगे हुए हैं। लेकिन इस जो है एप्लीकेशन की एक लिमिटेशन भी है कि भाई आप जो है सिर्फ सिविल कोर्ट के केसेस को इसमें देख सकते हो। आप रेवेन्यू कोर्ट, आप तहसीलदार, S D M, C T M, D R O, commissioner, consumer court, permanent Lok Adalat, आप उन कोर्ट्स के जो केसेस हैं वो आप इस एप्लीकेशन में ऐड नहीं कर सकते हैं। साथ ही अब देखिए कि भाई दो केसेस जो हैं वो अनडेटेड है मेरे, ठीक है, और अगर मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ तो उनकी डेट जो है ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाती है और वो केसेस आगे ऐड हो जाते हैं। तो इस प्रकार हर रोज़ मेरे जो है कितने केसेस लिस्टेड हैं वो भी लिस्ट जो है यहाँ पे आ जाएगी। तो इस प्रकार दोस्तों इस वीडियो में आपने जाना कि भाई ई कोर्ट एप्लीकेशन को आप किस प्रकार से जो है ना इस्तेमाल कर सकते हो, आप घर बैठे अपने केस का स्टेटस कैसे पता कर सकते हो। एक और चीज़, आप जो है अगर आप ऑर्डर पता करना चाहते हैं किसी भी केस का कि भाई आपको जो है इस केस का जो ऑर्डर पता करना है, तो अब जो इंटरिम ऑर्डर जो सबसे लास्ट में आपको सबसे पहले क्या होता है कि भाई आपको पूरी डिटेल ही बता देता हूँ मैं। यहाँ पे जो फाइलिंग नंबर, case number, ये डिटेल आ गई है इसकी सारी। उसके बाद जो आप स्कैन करने वाली बात थी ये क्यूआर कोड हो गया आपका। उसके बाद जो है आपका जो वकील कौन है, रिस्पोंडेंट कौन है, उसके बाद किस टाइप का ये किस टाइप का ये केस है, उसके बाद जो है ये केस की हिस्ट्री क्या रही है, कभी ये केस किसी दो कोर्ट के बीच में ट्रांसफ़र हुआ है तो ये आपको यहाँ नीचे मिल जाएगा। उसके बाद इंटरिम ऑर्डर्स जो हैं वो भी आपको सारे मिल जाएंगे। अगर आप किसी भी इंटरिम ऑर्डर को खोलोगे तो वो आपका डाउनलोड हो जाएगा और आप उसको रीड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आप भली भांति जान गए हैं कि भाई आपको इस एप्लीकेशन को कैसे ऑपरेट करना है। अगर आपको ये वीडियो की जानकारी सही लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.